जहिंद वेलकम टू टूड़े एक्जाम क्लासेश दोस्तों जी हाँ दोस्तों आज के इस वीडियो में हम टॉप मोडल पेपर करने जा रहे हैं जिसमें ऐसे क्योशन आंसर करेंगे दोस्तों जो आपके बड़ी फरती प्रिक्सा, LTC, Forest Guard तता Second Grade Teacher Exam 2022 के अंतरकत पुछे जाने वाले Most Q&A करेंगे दोस्तों अगर आप भी इन बड़ी फरती प्रिक्साओं की त्यारी करेंगे तो इस वीडियो को लास तक देखेगा तता Skip ना किजेगा दोस्तों और हमारे साथ अंतर तक जरूर बने रहेगा दोस्तों क्योंकि इन competition level में हाली में पुछे जाने वाले तता बार-बार repeat होने वाले Q&A को करेंगे दोस्तों तो आज का टॉप का model paper है जो LTC, Forest Guard तता Second Grade Teacher Exam 2022 के अंतरकत पुछे जाने वाले Most Important Q&A है दोस्तों आपके सामने पहला question पहला question आपके सामने पोला वर्म प्रोजक्ट किस पर्देश में है तो इसका साहहि आंसर हो क्यों सब्सक्राइब Idea नैस के इसके आप सामने हैं अरब सागर की राजदानी किसे कहा जाता हैं तो इसका से आंसर हो देगा option number C इसके आप्टर अरब सागर की राजदानी को कहा जाता हैं कहा जाता हैं अगला क्यूशन चीरिया लोह आयस का ख़दान परिसर कहां पर इस्तित हैं तो इसका से आंसर रोजिक ऑप्सिन नुमर्ट डीज के एक्ट चीरिया लोह आयस ख़दान परिसर हैं वो छारकंड में इस्तित हैं नैस के उसे आप सामनें अमरावती अर्कविथी भवानी चिननार हेमावती होन नीहौल काविनी इत्यादी किसके सायक नदिया हैं तो इसका से आंसर रोजिक ऑप्सिन नुमर्ट अर्कविथी भवानी चिननार हेमावती होन नीहौल काविनी इत्यादी हैं वो कावेरी की साय कावेरी दक्सिन फारत की नदी है, जो इसमें ये इसकी परमुक सायक नदी है अगला क्योंसन, फारत की इस्तले सिमा लगबग 15200 किलो मेट्र है पारत की सबसे लंबी इस्तले सिमा किस देश के साथ है तो इसका सजरी आंसर हो जिगा ऑप्सन ओ एसक एकर है फार्त के इस्तले सिमा लगबग 15,200 किलोमेटर हैं फार्त के सबसे लंबी इस्तले सिमा हैं वो बांगला देश से हैं फार्त के इस्तले सिमा बांगला देश चीन, पाकिस्तान, नेपाल, मयामार और फुटान, अफगानिस्तान से लगती हैं बांगला देश के साथ फार्ट के कुल इस्तले सेमा 4,600 किलोमेटर लगती हैं और पूरी कितनी हैं? 15,200 किलोमेटर हैं अगला किशन उत्रभार्ट के विसाल मैदान, गंगा के मैदान और दक्कन पठार के बीच किस परोसंकला द्वारा विबाजन की आज जाता हैं? तो इसका सही आंसर होज़ेगा उप्सन नमबर 20 के एक्ट उत्रभार्ट के विसाल मैदान, गंगा के मैदान और दक्कन पठार के बीच परोसंकला का विबाजन हैं वो विंद्य सत्थ पुडा के द्वारा किया जाता हैं विंद्य परवत स्रंकला मध्य पच्चिम भारत में इस्तित ये गंगा के मैदान को दक्कन पठार से अलग करती हैं विंद्य परवत स्रंकला मुख्य रूप से मध्य परदेश, उत्तरपरदेश, 26 ओर गुजरात में इस्तित हैं अगला क्योंसन चेतरपल के आदार पर फारत का सबसे बड़ा फोगोलिक हिस्सा कौन सा है तो इसका से आंसर हो दिए उपसे नमर सी इस क्यारक्टर चेतरपल के आदार पर फारत का सबसे बड़ा फोगोलिक हिस्सा है वो दखन पठार है पठार में दक्सिनी भारत का अधिकतर हिस्सा आता हैं इसमें भारत के आठ पर्मुक राज्ये आते हैं नेश्ट के सापसान है उत्रप्रदेश के बाद भारत के किस राज्ये में रेल नेटर्ग सरवादिक हैं तो इसका से आंसरोजे आप्शन नूर एसके एक्ट उत्रप्रदेश के बाद भारत के राजस्तान राज्ये में रेल नेटर्ग है वो सरवादिक हैं भारत में रेलवे ये अमेरिका, रूस और चीन का विषु का सबसे सोता सबसे बड़ा Railland Work है किसका भारत देश का उत्रे प्रदेश के बाद किसका सबसे जहर्वादी ग्रेल लेंट ओर गए राजस्तान राजी का है जो विषु में भारत कितने स्थान पर है रेल नेटरुक में चोते इस्थान पर है अगला क्यूशन किस फसल में असली तता नकली फसलों के गुण सम्मिलित है तो इसका सही आंसर रदिग उप्शन वर सीज कैक्टर काजू फसल में असली तता नकली फसलों के गुण है वो सम्मिलित है अगला क्युशन, वाक समन को किस खोज के लिए नौबल पुरुसकार दिया गया था तो इसको से आंसर हो दिए ओप्षोन में 20 क्याक्टर स्टेप्टोमाईसेन की खोज के लिए वाक समन को नौबल पुरुसकार परदान किया गया था अगला केशन सोतनतर रूप से भूमी में रहने वाला अवयाव यह जिवानू जिसमें नाइट्रोजन इस्तिकन की समता होती है वहाँ कौन सा है तो इसका साई यांसर रोजे ओप्सर नवर से इस क्याक्टर सोतनतर रूप से फोमी में रहने वाला अव्याविक जिवानु जिसमें नाइट्रोजन इस तरिकन करने की समता होती है वो होते हैं कला इस्ट्रीडियम होती है तो इसका से यांसर रोजे ओप्सर आपक्र क्याक्टर तस्टो मौरारी गलेसियर वैटलैंड देश के किस राजिमें इस्तित है और अगला कुशन निमलिकित मेंसे किस इस्तान को अर्थ पोल कहा जाता है तो इसका से यांसर हो जिए ओप्सन अवर डीज के एक्ट निमली कित में से चियासिन गलेशिर को थर्ड पोल कहा जाता है जमू कस्मी सिमा पर भारत पाकिस्तान के मदे इस्तित चियासिन गलेशिर को थर्ड पोल अत्वा तीसरा थूरू कहा जाता है सिया सिंग गलेसर की विसम जल्वायू के कारणी से थार्ड पोल कहा जाता है सदाम बीच किस राज़े में इस्तित हैं सदाम बीच के मलब पुरम जिले में इस्तित है 1901 के खाड़ी यूद के दोरान इराग का राशपती सदाम बुखसेन के नाम पर रखा गया था नेक्स क्यूशन फार्टिय फसल प्रसंस्क्रण तकनिक संस्तान किस इस्तित है तो इसका से आंसर हो थी आप्शन में भी इसका एक्ट है फार्टिय फसल प्रसंस्क्रण तकनिक संस्तान है वो तंजावूर इस्तान पर इस्तित हैं फार्टिय फसल प्रसंस्क्रण तकनिक संस्तान को अब बजल कर खाड़ी फार्टिय फसंस्क्रण तकनिक संस्तान रखा गया है ये तमिनलांडू के तंजावोर में इस्तित हैं अगला क्यूशन 1924 में भारत के कच्छ तीवूद दिव किस देश को दे दिया था तो इसका से आंसर दो जीग आप्सेन और एस क्याक्टर 1924 में भारत के कच्छ तीवूद दीव हैं वो सिलंका देश को दे दिया था कच्छ तीव भारत के रामेशुर और सिलंका के नेड़नू तीवू के बीच इस्ति था इस दिव को लेकर भारत और सिलंका के बीच विवा था 1904 में एक समझोते के तैट एक सर्तों के साथ भारते उस दीपर सिलंका के अधिवित्य को मानिता दे दी थी कब दे दी थी? 1904 में अगला किसन गगर किस राज्य की एक मातर मौसमी वा मुख्य नदी हैं तो इसका से आंसर रोजे ओपसन वर डी इस कैक्टर गगर हैं वो हर्याना राज्य की एक मातर मौसमी वा मुख्य नदी हैं गगर नदी तिबत में माप चाउंगो गलेशियर से निकलती हैं इसकी कुल लंबई है वो 1080 km हैं कितनी हैं 1080 km और कां से निकलती हैं माप चाउंगो गलेशियर से निकलती हैं और हर्याना राज्य की एक मातर मौसमी मुख्य नदी हैं अगला के उसन निमलिकित में से उत्रप्रदेश का कौन सा सेर लकडी की नकासी के लिए प्रसिद हैं उत्तु प्रदेश का साहरन पूर्नगर लकडी की नकासी बासमती चावल और आम के लिए प्रसिद है अगला क्योशन केंद्रिय मतस्य नौचालान एंउ इंजिनियरी प्रसिक्षन संस्तान किस इस्तान पर इस्तित है तो इसका से यांसरोजिक आप्शन एस करेक्टर केंद्र के कोच्छी में इस्तित है अगला क्योशन अमलगम किसकी मिसर्थातु है तो इसका से यांसरोजिक आप्शन एस करेक्टर आमलगम है वो मरकरी विसर्थातु है अमलगम पारे की एक मिसर्थातु है जो किसकी है मरकरी की या पारे की मिसर्थातु है अगला question, neutron की खोज के लिए noble पुरुषकार किसे दिया गया था तो इसका से यांसर रजिग उप्शन अपने electron को खो देता है तो इसका से यांसर रजिग उप्शन वर C इसका एक प्रोटोन कर्ण बच जाता है जब हाइडरोजन परवानों अपने electron को खो देता है तब एक प्रोटोन उसके पाँच या उस तत्तु के पाँच बचा रहता है एक तत्तु के पाँच कौन सा कर्ण रहता है प्रोटोन कंड बचा रहा था है जब हाइडरोजन परमानु अपने इलेक्टोन को खो देता है अगला क्योशन एक्सोश है तत्तों की खोज किस ने की थी तो इसका सही आंसर रजी का ओप्शन में 20 के एक्टर है वो प्रोटोनों और निउट्रोनों से बने होते हैं नेक्स क्योशन जर्मन सिल्वर्स में निमलिकी थात्वे होती है तो इसका सही आंसर होती का ओप्शन में एक्स का एक्टर वा तत्तु जो प्रकति में नहीं होता लेकिन करत्रियम रूप से उत्पन किया जा सकता है क्या है तो इसका सेयांसर रोजिगा उप्शन में 20 क्याक्टर रेडियम तत्तु है जो प्रकति में नहीं होता निम्न मैं से प्रकास का रंग है वो आवर्ती से संपन्दित होता है अगला क्योशन परमानू घड़ी निमन लिकित मैं से किसके संकर्मन पर आधारित होती है आइस्स QION परकास का वेग सबसे पहले किस नहीं ना पा था तो इसका सरी answer आप्सर नूरे CS क्याक्रण है सरी परकास का वेग है सबसे पहले विएजियानि करोमर नहीं ना पा था अगला QION किलोवाट जंटा एक यूनिट किस की एकाई है किलो वाट खंटा परती एकाई खंटा है वो उर्जा की यूनित या उर्जा की एकाई है इसकी उर्जा की क्या है किलो वाट परती खंटा या किलो वाट खंटा है जो उर्जा की एकाई है जब किसी पासान खंड को पानी में डुबए जाता है, तो वा समान में पानी को विश्तापित कर देता है जब किसी पासान खंड को पानी में डुबाय जाता है तो आयतन की कारण वह समान में पानी को विस्तापित कर देता है अर्थात किसी भी पासान खंड को पानी में रखेंगे तो उसमें उपर से पानी की थोड़ी आयतन के कारण वह वस्तु हमें तिरसी दिकाई देगी किसके कारण आईतन के कारण है अगला क्योशन बहुत उच्छ तापमान को मापने के लिए हम किसका परियोग करते हैं तो इसका से यांसर रोजी का उप्शन में 20 के एक्टर बहुत उच्छ तापमान को नापने के लिए प्लेटिनम परतिरो ताप मंबी का परियोग किया जाता है अगला किशन भारत के पहले उपगरे लॉंचर का क्या नाम है तो इसका से यांसर रोजे ओप्सन नमर सी इस कहते है भारत के पहले उपगरे लॉंचर का नाम SLV-3 है SLV 3 भाद का पहला उपगरे लॉंचर था जिसे 1980 में 35 kg का रोहिणी उपगरे छोड़ा गया जो अशपल था इसके बाद 1980 में रोहिणी को दोबरा छोड़ा गया जो सपल था कौन सा पहला उपगरे लॉंचर था SLV 3 था Next Question प्रसिद होर्न बिलते होर कहां मनाया जाता है तो इसका सब्सक्राइब प्रसिद होर्न बिलते होर है वो नागा लेंड में मनाया जाता है होर्न बिल महोसो भारत का एक प्रसिद महोसो है जो नागा लेंड में मनाया जाता है अगला के सामने सांता क्लोज का असली नाम क्या है तो इसका सही आंसर हो दिए ओप्सिन में 20 का एक्ट सांता क्लोज का असली नाम सेंट निकोलस है सेंट निकोलस या सांता क्लोज इससयो का एक चरीत्र है अगला के साख्षाम ने लावी मेले के लिए कौन सा प्रदेश प्रसिद है तो इसका से आंसर रोजे ओप्सेन में भी इसका एक्ट है लावी मेले के लिए इमाचल प्रदेश है वो सबसे प्रसिद है कौन सा प्रदेश है किस के लिए परसिद है लावी मेले के लिए सबसे परसिद है अगला question महल नगर किस प्रदेश में है तो इसका सरी answer रोजी ओप्पिस नमर इसका एकर महल प्रदेश है वो हिमाचल प्रदेश में हैं अगला क्योशन विश्टो की सरवादिक जनसें के आवाला धरम कौन सा है तो इसका से यांसर रोजी और अप्शन नमर डिस के एक्ट विश्टो की सरवादिक जनसें के आवाला धरम है वो इसा ही धरम है नेक्स क्योशन फसल कटाई के बाद चाकन गान न गई तो यहों किस परदेश में मनाया जाता है तो इसका से यांसर रोजी ओप्शन वो एस क्याक्टर फसल कटाई के बाद चाकन गान न गई तो यहों है वो मनिपूर परदेश में मनाया जाता है नेक्स्ट क्यूशन टेगो और संसकर्ती और सब्यता के अंदर कहां इस्तित हैं तो इसका से यान सरोजे और सब्यता के अंदर हैं वो सिमला में इस्तित हैं अगला क्यूशन हुमा का जुका मंदिर किस देवता को समर्पित हैं तो इसका से यान सरोजे और से इस क्याक्टर हुम्मा का चुका मंदिर हैं वो सिव देवता को समर्पित हैं हुम्मा का चुका मंदिर फिर्षो का एक मातर चुकावा मंदिर हैं ये भगवान सिव को समर्पित हैं जो उड़ी सामें इस्तित हैं इससे के साथ अपनी त्यारी को मजबूर बनाले के लिए हमारे साथ बने रहेगा वंदे मातरा